Hey guys welcome back to my channel तो सबसे पहले मैं आप सभी को तहे दिल से thank you बोलना चाहती हूँ because हम लोगों ने फाइनली 3000 सब्सक्राइबर्स क्रॉस कर लिए हैं और आज मैं व्लॉग बनाने वाली हूँ कि आज स्पेशल हम खाने में क्या बना रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का व्लॉग और देख लेते हैं कि आज क्या स्पेशल है खाने में।
तो ये देखिए गाइस, इंग्रेडिएंट्स देख के आपको पता चल ही रहा होगा यहाँ पे हम आज दालचा बनाने वाले हैं। तो मम्मा ने दालचा का सभी सामान रेडी कर दिया है और आज मम्मा ही दालचा बनाएंगे। तो यहाँ सबसे पहले मम्मा ने दाल लिया है। दाल को मम्मा बॉईल करने के लिए रख रही हैं। उसमें थोड़ा सा पानी, नमक और हल्दी डालकर इसे सीटी लगा देंगे हम। तो ये एक साइड पे दाल रख दी है और दूसरी ही तरफ हम लौकी को भी थोड़ा सा गला लेंगे, जिसके लिए हमने लौकी ले ली है, उसमें पानी डाल दिया है। और अब हम इसमें पेस्ट डालेंगे। ये दालचा मसाले का पेस्ट है, रेडीमेड मार्केट में मिल जाता है। ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास ये नहीं है तो भी आप इसके बिना भी दालचा बना सकते हैं। और अब इसे ढककर पकने के लिए लौकी को रख देंगे थोड़ी देर के लिए। और साथ ही साथ फ्रेंड्स, सुबह का टाइम है तो आ, मम्मा यहाँ पे सबके लिए चाय बना रही हैं। तो फटाफट से ये चाय भी बन जाएगी पाँच दस मिनट में। ये देखिए फ्रेंड्स, चाय अब रेडी है। अब आगे का व्लॉग हम चाय पीने के बाद बनाएंगे। चलिए अब लौकी की तरफ देख लेते हैं। ये भी गल चुकी है, दाल भी हमारी रेडी है। अब दालचा बनाने के लिए आगे के स्टेप्स हम फॉलो करेंगे। एक कुकर में हमने ऑयल डाल दिया है। अब इसमें अनियन डालेंगे। ये देखिए ये गर्म हो चुका है। अब इसमें सारे अनियंस डाल देते हैं और इसे लाइट ब्राउन होने तक हमने इसे इसी तरह तलना है। इसमें हम तेज़पत्ता और हरी मिर्च डाल देंगे और अच्छे से इसे तल लेंगे। ये देखिए लाइट ब्राउन हो चुकी है प्याज। अब हम इसमें गोश्त डाल देंगे। इसे भी अच्छे से भून लेंगे। अब इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
और अब हम इसमें डालेंगे red chilli powder, turmeric powder, salt, धनिया पाउडर और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और उसके बाद हम इसमें डालेंगे टमाटर। टमाटर डालने के बाद भी हमें अच्छे से भुनना है इसे। और यहाँ पे हम यूज़ करने वाले हैं लकी का दालचा मसाला, तो इसे डाल देते हैं। और हमने ऑल्सो यहाँ पे वन टेबलस्पून दालचा मसाला डाला था। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब पानी डालकर इस पर सीटी लगा देंगे और दूसरी तरफ हम चावल की तैयारी करेंगे। तो हमने यहाँ पे ऑयल डाल दिया है भगोने में। उसके बाद हम इसमें घी भी ऐड कर देंगे। घी पूरी तरह से मेल्ट होने देंगे और उसके बाद हम इसमें खड़े गरम मसाले डाल देंगे। खड़े गरम मसालों को दो मिनट तक अच्छे से फ्राई कर लेंगे तेल और घी में। और उसके बाद हम इसमें डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये जब अच्छे से मिक्स हो जाएगा, आप देख सकते हैं भुनने लगा है अदरक लहसुन। अब इसमें पानी डाल देंगे, इसमें सॉल्ट ऐड कर देंगे। इसे बॉईल होने तक ऐसे ही छोड़ देंगे ढककर। इसमें राइस डाल देंगे जिसे हमने अच्छे से वॉश कर लिया था। राइस डालने के बाद अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। देखिए राइस पानी सूख चुका है, ऑलमोस्ट रेडी होने वाला है हमारा राइस, बट इसमें काफ़ी कनी है तो इसे आ, हमें और पकने देना है। और जब ये ऑलमोस्ट रेडी हो जाएगा इस पर फूड कलर ऐड करना है। यहाँ पे हम येलो फूड कलर यूज़ कर रहे हैं क्योंकि दालचे के साथ येलो राइस काफ़ी अच्छा दिख कर आता है। आप चाहें तो ऑरेंज फूड कलर या फिर कोई और फूड कलर भी यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए हमारा जो गोश्त हमने रखा था वो भी ऑलमोस्ट हो गया है। अब उसमें लौकी डाल देंगे हम, उसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमारी दाल भी रेडी थी साइड बाय साइड, तो इसे अच्छे से चला लेंगे। ज़्यादा एकदम से ये नहीं करना है हमें। आ, ये देखिए यहाँ पे हमने लौकी का जो बचा हुआ पानी था वो हमने दाल में ऐड करके अच्छे से मिक्स कर लेना है। और ये सारा मिक्सचर अब हमने आ, हमारे लौकी और गोश्त में डाल देना है दाल का। अब दाल के साथ गोश्त और लौकी को अच्छे से मिक्स कर लेना है। हमारा दालचा ऑलमोस्ट रेडी है, इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मैं आपको बता नहीं सकती इतनी अच्छी खुशबू आ रही है यहाँ पे। यहाँ पे पुदीना और कोतमीर हमने डाल दिया है लास्ट में और इसे अच्छे से चला लेंगे।
अब इसे यहाँ पे हम इमली का पानी ऐड कर रहे हैं खटास लाने के लिए दालचे में, जो कि दालचे में काफ़ी ज़रूरी है खट्टापन। और जो गरम मसाला है यहाँ पे लकी का, वो आधा पैकेट हमने पहले डाला था, आधा पैकेट हम अभी डाल रहे हैं। वो डाल के हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है इसको और बस इसे बॉईल होने तक अच्छे से हम पकाएंगे। धीरे धीरे बॉईल आना शुरू हो गया है ये, बट हमें इसे और पकाना है। हमारे चावल की तरफ भी देख लेते हैं, चावल बिल्कुल रेडी हो गया। ये देखिए कितना अलग एकदम खुले खुले चावल बने हैं, एक भी चावल ऐसे चिपका हुआ नहीं है। एकदम खुले खुले चावल यहाँ पे हमने बनाए हैं और कितना प्यारा लग रहा है ये। अब हम मीठे की तैयारी कर लेते हैं। मीठा बनाने के लिए एक कढ़ाई में हमने घी ऐड कर लिया है। यहाँ पे फ़िलहाल हमने एक कप सूजी ऐड की है और आधा कप घी ऐड किया है। और आधा कप घी लगेगा हमें बाद में, बट फ़िलहाल हमने सिर्फ आधा कप ऐड किया है। तो टोटल एक कप घी और एक कप सूजी लगेगी इस हलवे को बनाने। वैसे हाफ़ कप देसी घी में भी आपका काम हो जाएगा, लेकिन घर में किसी को रिक्वायरमेंट थी कि एक कप घी पड़े इसमें, इसलिए मम्मा ने एक कप घी ऐड किया है। बट आधे कप में भी अच्छे से घी आपका हलवा बन जाएगा आधे कप घी में। आधा कटोरी घी बचा के रखा था वो भी डाल देंगे और उसमें हम डालेंगे इलायची पाउडर। इलायची पाउडर डाल के घी के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें ऐड कर देंगे पानी। पानी के बाद हमने इसमें एक कप शुगर ऐड करनी है। एक कप नहीं एक्चुअली एक कटोरी सॉरी। और यहाँ पे हम केवड़ा एसेंस ऐड कर रहे हैं और गुलाब रोज़ वाटर ऐड कर रहे हैं फ्यू ड्रॉप्स। यहाँ पे हमने फूड कलर ऐड किया है ऑरेंज। और ये देखिए सूजी भी ऑलमोस्ट घी में भुन गई है। अब इस सूजी को हमने हमारे जो दूसरी कढ़ाई थी जिसमें हमने पानी वगैरह शक्कर वगैरह बॉईल की थी उसमें डाल देना है और अच्छे से हमने इसे मिक्स कर लेना है। इसे चलाते रहिए थोड़ी देर तक। और इसमें सारे ड्राई फ्रूट्स डाल दिए हैं जहाँ
हमने चारोली ले ली है।
आलमंड्स यानी कि बादाम और काजू लिया है यहाँ पे और इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए।
अब आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आए इसलिए मैं आपको बता देती हूँ। इस कटोरी से हमने लिया था मेजरमेंट, तो एक कटोरी घी, एक कटोरी शुगर, एक कटोरी सूजी हमने यहाँ पे पूरी ली है इस रेसिपी को बनाने के लिए। और जहाँ तक मुझे याद है हम लोगों ने इस रेसिपी को नहीं डाला है पहले, बट एकदम ब्रीफ में बता दिया है अभी आपको, तो मोस्टली समझ में आ आ गया होगा आपको। और इसे ढककर थोड़ी देर रखना है, बीच बीच में हमें चलाते रहना है इसे। काफ़ी डिलीशियस हलवा बनता है ये, तो आप इस हलवे को ज़रूर ट्राई करिएगा। और बस ऑलमोस्ट रेडी है हमारा हलवा। तो हमने इसे डाइनिंग टेबल पे सर्व किया है और आप देख सकते हैं ये है हमारा हलवा, हमारा दालचा और हमारा चावल। तो एकदम डिलीशियस सा Special Lunch हमारे लिए आज रेडी है। बहुत ही डिलीशियस बना है ये। ये देखिए बहुत यमी है।
बहुत टेस्टी है मम्मा का खाना, मम्मा के हाथ का खाना तो और टेस्टी होता है।